साउथ के एक बहुत बड़े सुपरस्टार हैं जिनका नाम है महेश बाबू महेश बाबू जातर एक्षिन्स विम्स करते हैं, रोमैंटिक विम्स करते हैं और दर्शुकों का दिल जीत के ले जाते हैं उन्होंने भायजान सल्मान खान के उपर एक टिपनी करी थी 2013 में मैं इंटरनेट पर बहुत जादा चीदे रिसर्च करता हूं, इंटर्व्यू चेक करता हूं ऐसे में मेरे हाथ लगता है दोस्तो 2013 का एक इंटर्व्यू जूम चैनल ने लिया था ये महेश बाबू का इंटर्व्यू जहां पर महेश बाबू से उनके रीमेक वाली बातों को लेकर पूछा गया ऐसे में दोस्तों महेश बाबू ने यहां पर बताया कि नहीं नहीं वो कोई फिल्म का रीमेक नहीं कर रहें तरहसल जॉली एलल भी जो की सूपर डूपर हिट हुई थी उसका साउथ वर्जिन आ रहा था और उसमें महेश बाबू होंगे एसी खबरों से मीडिया बाजार गरम था लेकिन महेश बाबू ने इस सारी बातों को अखुलासा करते हुए बताया कि नहीं नहीं ऐसा कुछ नहीं कर रहा हुँ मैं बैठते हैं और एकदम पॉफेक्ट लगते हैं जिस तरीके से सल्मान खान आक्शन करते हैं वह स्पेक्टाकुलर होता है माइंड बॉगलिंग होता है और देखने में मजा आता है अगर आपको यह मेरी बात जूटी लग रही है तो एक काम कीजिए यूट्यूब तो होगा ना आपके पास कीमड टाइप कीजिए महेश बाबू इंटर्व्यू ओन सल्मान खान जूम चैनल पर यह दिया गया है 24th April 2013 का यह वीडियो है और बहुत जादा इंटरनेट पर सुर्कियों पर भी था उस समय और व्यूस भी इसको अगर आप देखेंगे तो मिलिंज में आए है क्योंकि यह 2013 का इंटर्व्यू है मैं इसलिए यहां पर यह बात मेंशन कर रहा हूं कि लास्ट में मैंने आपको प्रभास जी के बारे में एक बात बताई थी कि प्रभास ने बोला था कि वो फैन है सल्मान खान के तो भीया बहुत लोगों ने कमेंट कर दिया राहूल तो जूटा है राहूल फेक है राहूल की पास प्रूफ क्या है वगेरा वगेरा तो इन सारी बातों को आप लोगों के सामने रखने के लिए अब यहां पर मैं लिंक भी बता देता हूं कि आप की वर्ड्स में यह भी बोली कि भाई जो हैं हमारे वो उनकी फिल्म के लिए एकदम पॉफेक्ट हैं क्यूंकि भाई अच्छी तरह एक्शन करते हैं कमें सेक्शन में आपकी सभी बातों का इंतिजार रहेगा और इसी तरीके के इंट्रस्टिंग अपडेट्स ट्रिविया बताएगा आपका मैं राहूल बोज आप लोगों को टेक केर एंजॉय करो यह वीडियो